हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत। आज हम बनाना सीखेंगे बची हुई ऊन के टुकड़ों से crochet flower. इनको बनाना बहुत ही आसान है, जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। आप इनको तोरण पट्टी में लगा सकते हैं, बेबी फ्रॉक में लगा सकते हैं, कहीं भी यूज कर सकते हैं बनाकर। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तीन प्लाई के ऊन लिया मैंने, चार नंबर का क्रोशिया लिया। सबसे पहले बनाएंगे चेन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम क्रोशियो को फर्स्ट वाले चेन से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। इसके बाद दो चेन, एक दो, क्रोशियो को हम यहाँ से बेस से निकालेंगे, जो होल दिखाई दे रहा है सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। जो हमने यहाँ पे शुरू में दो चेन बनाई है, इनको भी हम सिंगल क्रोशिया काउंट करेंगे। दो बार बना लिया है। तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह बार बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, जो हमने शुरू में दो चेन बनाई है, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। अब हम धागे को लेंगे क्रोशिया में, यहाँ से निकालेंगे क्रोशिया को। एक बार धागा ले लिया है मैंने, दो तीन चार पाँच, पाँच बार लेंगे धागे, सब धागे एक साथ निकाल देंगे। पफ को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद बनाएंगे चेन, एक दो तीन, क्रोशियो को हम पफ वाले स्टिच में से निकालेंगे, दोनों धागे निकाल देंगे एक साथ। फिर से तीन चेन, एक दो तीन, सेम स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को, दोनों धागे निकाल देंगे एक साथ। इसके बाद तीन चेन, एक दो तीन, क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, दोनों धागे निकाल देंगे एक साथ। फिर से हम लेंगे बीच में से क्रोशिया को, एक बार धागा ले लिया, दो तीन चार पाँच, पाँच बार लेंगे, सब धागे निकालेंगे एक साथ, पफ को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद तीन चेन, एक दो तीन, क्रोशिया को हम पफ वाले स्टिच में से निकालेंगे, दोनों धागे निकाल देंगे एक साथ। तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, सेम स्टिच में निकालेंगे, एक बार और बना लेंगे, एक दो तीन।
ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे। दो पफ बनाकर तैयार कर लिए है मैंने, तीन और बनाएंगे, पूरा होने के बाद दिखाती हूँ। देखिए पांच पफ मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे धागे को। कैंची की मदद से हम धागे को काट लेंगे। धागा हम थोड़ा लंबा ही काटेंगे। अब हम सुई में धागा डाल लेंगे। सुई को हम बैक साइड से निकाल लेंगे ऐसे। बीच में हम एक मोती लगा देंगे। एक बार फिर से निकालेंगे सुई को। जो भी एक्स्ट्रा धागा है यहाँ से काट देंगे। देखिए फ्लावर हमारा बनकर तैयार हो गया। थैंक यू दोस्तों वीडियो को पूरी देखने के लिए। अब मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।